तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DV tech India YouTube channel में। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने गांव की आवास योजना लिस्ट को अपने मोबाइल में कैसे देखेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आप प्रधानमंत्री आवास योजना की लिस्ट में अपना नाम देखना चाहते हैं जो नई लिस्ट जारी हुई है उसमें, तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट होगी मेरी आपसे कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना। तो दोस्तों आपको प्रधानमंत्री आवास योजना की नई लिस्ट देखने के लिए अपने mobile से सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ब्राउज़र या फिर किसी अदर ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। यहाँ पर हम गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं। इसके बाद अब आपको यहाँ पर सर्च में लिखना है R H reporting. R H reporting लिख देने के बाद आपको सर्च कर देना है। अब यहाँ पर आपको फर्स्ट में ही इस साइड देखने को मिल जाएगी F T O transaction summary. यहाँ पर आज R H reporting N I C F T O transaction summary, आपको यहाँ पर F T O transaction summary पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप F T O transaction summary पर क्लिक करते हैं, अब यहाँ पर आपको ऊपर कॉर्नर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक कर देने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करते आना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा डेस्कटॉप साइट। तो अब आपको यहाँ पर डेस्कटॉप साइट पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी जो साइट है वो डेस्कटॉप मोड में कन्वर्ट हो जाएगी। अब आपको यहाँ पर ऊपर जो मेनू दिए गए हैं, यहाँ आपको अबाउट अस पर क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे ही आप अबाउट पर क्लिक करेंगे एक नया पेज ओपन हो जाएगा। इसके बाद अब आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पर कुछ मेनू दिए गए हैं। यहाँ पर आपको अब आवास सॉफ्ट वाले मेनू पर यहाँ क्लिक कर देना है एक बार। जैसे ही आप आवास सॉफ्ट वाले मेनू पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर पांच ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे आपके मोबाइल में। यहाँ पर आपको डाटा एंट्री के नीचे जो रिपोर्ट वाला ऑप्शन दिया गया है, तो आपको यहाँ पर रिपोर्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही आप रिपोर्ट पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर कुछ ए बी सेक्शन करके मेनू आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए आ जाना है। यहाँ पर लास्ट में आपको एच सेक्शन में बेनिफिशरी डिटेल फॉर वेरिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर बेनिफिशरी डिटेल फॉर वेरिफिकेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप बेनिफिशरी डिटेल फॉर वेरिफिकेशन पर क्लिक करते हैं, अब आपको सिलेक्शन फिल्टर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पेज में आपको यहाँ सिलेक्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सिलेक्ट पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर इंडिया के सभी राज्यों की सूची खुलकर आ जाएगी। आपका जो भी राज्य हो, आपको यहाँ से उस राज्य को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद अब आपको नेक्स्ट में फिर से सिलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको अपना ज़िला सिलेक्ट कर लेना है।
ज़िला सेलेक्ट कर लेने के बाद नेक्स्ट में आपको सिलेक्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको अपना ब्लॉक सिलेक्ट कर लेना है। ब्लॉक सिलेक्ट कर लेने के बाद अब आपको फिर से सिलेक्ट पर क्लिक करना है। अब आपकी जो भी ग्राम पंचायत हो, आपको अपनी ग्राम पंचायत को सिलेक्ट कर लेना है। ग्राम पंचायत सिलेक्ट कर लेने के बाद अब आपको फिर से नेक्स्ट सिलेक्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको किस फाइनेंशियल ईयर का aawas list देखना है, तो यहाँ पर हम 2022 की Awas Yojana list देखना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर 21-22 को सिलेक्ट कर लेंगे। 21-22 सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको नेक्स्ट में फिर से सिलेक्ट पर क्लिक करना है। यहाँ आपको फर्स्ट में ही प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा, तो आपको प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण पर क्लिक कर देना है। इसके बाद अब यहाँ पर जो भी कैप्चा दिया होगा उस कैप्चा को आपको यहाँ पर टाइप कैप्चा में फिलअप कर लेना है। अगर कैप्चा आपको समझ में नहीं आता है तो यहाँ से इस कैप्चा को चेंज भी कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर चौरासी माइनस बीस कैप्चा को फिलअप कर लेते हैं। जो भी इसका आंसर आएगा उसे यहाँ पर डाल लेना है। कैप्चा डाल लेने के बाद अब यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके गांव की जो Awas Yojana list है वो खुलकर आ जाएगी। यहाँ से क्लिक करके आप इसकी पीडीएफ डाउन भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे देख सकते हैं फर्स्ट में आपको बेनिफिशरी नाम और फादर्स नाम देखने को मिल जाएगा। जिन जिन लोगों के इस गांव में Awas Yojana list में नाम ऐड हुए हैं वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। फर्स्ट में ही यहाँ पर बेनिफिशरी नाम और फादर्स नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद स्कीम फाइनेंशियल ईयर यहाँ पर आप देख सकते हैं 2021-22। प्रायोरिटी कैटेगरी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। बीपीएल, बीपीएल फैमिली आईडी जो भी होगी वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको नरेगा जॉब कार्ड का नंबर भी यहाँ पर शो हो जाता है। बाकी जो भी जिस डेट में इनके खाते में पैसा भेजा गया है वो भी यहाँ पर आप देख पाएंगे। कितना पैसा भेजा गया या भी अगर इनके अकाउंट में पैसा नहीं भेजा गया है वो भी यहाँ पर आप देख पाएंगे। इनकी पहली किस्त या दूसरी किस्त जो भी भेजी जाएगी वो यहाँ से आप देख सकते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों इस तरह से आप अपने गांव की Awas Yojana list को देख पाए होंगे और अपना नाम अपने mobile se चेक कर पाए होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों। Thank you.